तो अगर आप व्हाट्सअप यूज़ करते हैं तो WhatsApp Banking, आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने व्हाट्सअप से अपना अकाउंट बैलेंस, अपना अकाउंट का पूरा डिटेल वगैरह जान सकते हैं, लास्ट फाइव ट्रांजैक्शन के बारे में जान सकते हो अगर आप व्हाट्सअप यूज़ करते हैं। यानी व्हाट्सअप अगर आपको अगर आपने अकाउंट का बैलेंस पता करना होता तो आपको ब्रांच विजिट करना पड़ता है या नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग को ओपन करके हमको देखना पड़ता है। लेकिन अगर आप व्हाट्सअप यूज़ करते हैं तो व्हाट्सअप के जरिए आप अपने बैंक का अकाउंट बैलेंस वगैरह, आप बैलेंस वगैरह, आप अकाउंट का सारा डिटेल वगैरह, आप ट्रांजैक्शन वगैरह सब कुछ जान सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा WhatsApp Banking के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत कमाल का, बहुत अमेजिंग अपडेट आया हुआ है, बहुत सारे बैंकों में ये फैसिलिटीज़ मिल गया है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं कि कैसे आप व्हाट्सएप को अपने व्हाट्सएप के माध्यम से आप अपने बैंक का बैलेंस जान सकते हैं या लास्ट फाइव ट्रांजेक्शन जान सकते हैं। तो आज के वीडियो में आपको ऐसे पाँच छः बैंकों के बारे में बताऊंगा जिसमें आप व्हाट्सएप के जरिए ये सारा प्रोसेस जान सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं अपने व्हाट्सएप से अपने अकाउंट बैलेंस का बैलेंस चेक करना है, स्टेटमेंट निकालना है या आपको अकाउंट डिटेल पता करना, तो आज के वीडियो बहुत कमाल का होने वाला है। मैं आपको बताऊंगा व्हाट्सएप में आप WhatsApp Banking के माध्यम से सारा कुछ पता कर सकते हैं। चलिए मैं इसको जान लेता हूं। आप सबसे पहले व्हाट्सएप खोल लीजिएगा। व्हाट्सएप में मैं आपको चार पांच ऐसे बैंक है जिसके बारे में बताऊंगा जिसमें आप अपने व्हाट्सएप से सारा कुछ देख सकते हैं, अपना बैलेंस वगैरह चेक कर सकते हैं, बैंक का डिटेल वगैरह जान सकते हैं, सारा प्रोसीजर है इसमें कर लेना है। जैसे मान लीजिए कि आपके आपके पास हो सकता है Au Small Finance Bank का है। अगर आपके पास Au Small Finance Bank का है तो यहाँ पे मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे बैंकों का टोल फ्री नंबर दे दूंगा, जो WhatsApp Banking जिस नंबर से होता है वहाँ पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे जो भी बैंक WhatsApp Banking की फैसिलिटी देते हैं उन सारे का नंबर मैं यहाँ पे दे दूंगा WhatsApp Banking का। वहाँ से जो भी आपका बैंक हो आप यहाँ से WhatsApp Banking के माध्यम से जा करके अपना बैलेंस वगैरह चेक कर सकते हैं, सब कुछ यहाँ पे पता कर सकते हैं। ये नंबर होता है, इसमें आपको बस वही मोबाइल नंबर जिसमें आपका Au Small Finance Bank में है तो उसी से आपको व्हाट्सएप पे यहाँ पे आपको जा करके ही टाइप करना, सिंपल ही टाइप करके आपको सेंड कर देना। जैसे आप ही टाइप के सेंड करेंगे तो आपको यहाँ पे मीनू शो कर देगा। जैसे आपको ही टाइप करेंगे तो आप यहाँ पे मीनू शो कर ले, आप यहाँ पे जो चाहते हैं यहाँ पे आप आसानी से चेक कर सकते हैं। सपोज that आपको आपको यहाँ पे बैलेंस चेक करना है तो यहाँ पे फोर नंबर यहाँ पे टाइप करेंगे और फोर नंबर टाइप करके सेंड करेंगे तो आपको यहाँ पे बैलेंस बता देगा। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है और टाइम लगने के बाद आपको यहाँ पे आपके अकाउंट में जितना भी बैलेंस होता है यहाँ पे सिंपल सा आपको बता देता है। एक ओटीपी यहाँ पे डालने के लिए बोलता है, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा तो वो ओटीपी आपको यहाँ पे सिंपल सा डाल देना है। तो मैं यहाँ पे ओटीपी डाल देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे आपको ओटीपी डाल करके सेंड कर देना है। जैसे आप सेंड करेंगे तो आपका जो भी बैलेंस होगा ओटीपी सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है, आपका जो भी बैलेंस होगा यहाँ पे दिखा देगा कि आपके अकाउंट में कितना बैलेंस है। तो इस तरह से जा करके आप यहाँ पे सारा कुछ पता कर सकते हैं। यहाँ पे जो इस मेनू में आता होगा आप सारा चीज़ लास्ट फाइव ट्रांजेक्शन जान सकते हैं, अपना कस्टमर आईडी, आसपास के ब्रांचेस जान सकते हैं, आप स्टेटमेंट रिक्वेस्ट कर सकते हैं, एफडी वगैरह का सारा डिटेल यहाँ पे, पैन कार्ड अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पे सारा कुछ यहाँ पे यहाँ पे घर बैठे अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं।
आपको कहीं पे भी ब्रांच वगैरह विजिट करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने मोबाइल से कर सकते हैं। ये WhatsApp Banking इसको बोलते हैं। ये एक ही बैंक में नहीं, यहाँ पे बहुत सारे बैंक में ये फैसिलिटी मिली हुई है। जो भी बैंक्स हैं इन सारे बैंकों में मिला हुआ है। जैसे I D F C first bank है, इसमें भी आप कर सकते हैं, सेम प्रोसीजर है इसका भी। IndusInd Bank है, इसमें भी आप कर सकते हैं। तो जो भी आपका बैंक होगा वो सारा कुछ आप पता कर सकते हैं। यस बैंक है, इसका भी आपको आप मोबाइल बैंकिंग यूज़ करना चाहते हैं तो इसमें भी कर सकते हैं। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे बैंकिंग का आपको टोल फ्री नंबर दे दूंगा, बस आपको अपने मोबाइल में सेव करना है। वही मोबाइल नंबर आपके जो बैंक में रजिस्टर्ड होना चाहिए, उसी मोबाइल नंबर से आपको व्हाट्सएप में ही लिख करके टाइप करना है। जैसे आप ही लिख करके टाइप करेंगे आपको सारा डिटेल आ जाता है। यहाँ पे आप जा करके पता कर सकते हैं। यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंकिंग है, यहाँ पे आईसीआईसीआई का भी जान सकते हैं। HDFC Banking है, HDFC Banking का भी आप जान सकते हैं। यहाँ पे सारे RBL Bank है, इसका भी अगर जानना चाहते हैं तो आप RBL Bank का भी जान सकते हैं। ये सेम प्रोसीजर है। कोटक महिंद्रा बैंक है, इनका भी, SBI Bank है, इसका भी, जो भी बैंक है सारे बैंकों का ये फीचर्स मिल चुका है। आप अपने मोबाइल नंबर से मोबाइल नंबर डाल करके आप अपने अकाउंट का बैलेंस वगैरह चेक कर सकते हैं। कहीं पे अकाउंट नंबर की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे ही आप सारा फीचर्स का आनंद उठा सकते हैं। तो ये फीचर्स आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को आ, कमेंट कर सेक्शन में जरूर बताइएगा, और आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।